हेलो फ्रेंड्स, आज मैं foot bridge पे आया हूँ। ये mangalore का है, आप देख सकते हैं ये कैसा है। सिर्फ एक पतला सा लकड़ी का bridge है और ये चारों तरफ पानी ही पानी है, आप देख सकते हैं। और आगे वहाँ पे एक डैम है, उधर वहाँ पे आप देख सकते हैं, उधर डैम है। यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत सही जगह है आने के लिए। यहाँ से सिर्फ पैदल ही जा सकते हैं। मुझे लगता है यहाँ ये ज़्यादा गहरा भी नहीं है। आपको मैं दिखाता हूँ। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये mangalore में है। ये बहुत लंबा bridge है फुट का, इसमें पैदल आप जा सकते हैं। और ये यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा है। ये mangalore से टेन किलोमीटर्स पे होगा ये वाला जगह, टेन ट्वेल्व किलोमीटर पे अभी जहाँ पे मैं आया हूँ। इसका लोकेशन भी भेज दूँगा। तो आप यहाँ पे एक डैम है आगे, और इधर लोग इस तरफ से उस तरफ जाते हैं और यहाँ पे बोटिंग भी होता है, तो आप देख सकते हैं। बट यहाँ पे भीड़ कम है और यहाँ का रोड बहुत पतला है आने का। बताइएगा कमेंट करके कि कैसा है ये जगह। ये वाला जो bridge है ये हिलता भी है, यहाँ पे बहुत हिल रहा है, ऐसे लग रहा है ये पलट ही जाएगा। और ये तो मतलब बहुत पतले वो बम्बू की लकड़ी से बांधा हुआ है, बहुत कमज़ोर bridge मुझे लग रहा है। तो अगर आपका वेट ज़्यादा है तो आप संभल के चलिएगा यहाँ पे, क्योंकि ये टूट भी सकता है। और ये मैं बीच में पहुँच गया हूँ, आप देख सकते हैं बीच का व्यू। बहुत लंबा bridge है ये, छोटा नहीं है। और यहाँ पे लोग भी आ रहे हैं, एक बच्चा स्कूल जा रहा है और उसकी मम्मी या पेरेंट्स होंगे कोई। मैं यहाँ के बारे में बता देता हूँ, यहाँ का कोई एंट्री फीस नहीं है। आप आराम से, ये मुझे लगता है लोगों को इस पार से उस पार जाने के लिए बनाया गया है और यहाँ के लोकल लोग हैं वो यहाँ से जाते हैं। यहाँ का व्यू बहुत अच्छा है और ये बहुत बड़ा मुझे लगता है नदी है छोटा यहाँ पे वो जो पास हो रहा है, तो बहुत अच्छा लग रहा है।